साथियों, अमेरिकी सेना अफगानिस्तान से पूर्ण रूप से हट गई। यह हटाने का ऐलान ट्रंप ने ही किया था और बाइडेन के कार्यकाल में पूरा हुआ। कोई नई बात नहीं है, वर्षों से वहां पर थे और अंततः हटना ही था, ना भी हट सकते थे, लेकिन परिस्थितियां ऐसी हो गई थी कि इनका हटना जरूरी हो गया था। और जिस परिस्थिति में हटे उससे अमेरिका के अंदर में ही जनता के बीच में और सरकार के बीच में भी लोगों में दुख है, गम है, अफसोस है, आत्मलोचना है कि ये उन्होंने क्या किया। यह चुपचाप रात के अंधेरे में भागे हैं वहां से। 2 जुलाई यानी शुक्रवार को 3 बजे बग्राम हवाई अड्डा है, वहां से इनकी अंतिम टुकड़ी गायब हो गई। अफगानी कमांडर्स ने, सरकार ने कहा कि धीमे धीमे जाएं ताकि जनता में हताशा ना हो, घबराहट ना हो, गृह युद्ध ना हो, लेकिन ये नहीं माने। संभवतः इन लोगों ने वियतनाम में जो इनकी करारी हार हुई थी और भागे थे बुरी तरह, उससे बचने के लिए इन्होंने अंधेरे में मुंह छुपाकर भाग खड़े हुए। अफगानी जनता, जहां तक वहां से रिपोर्ट है, वह आश्चर्यचकित नहीं है। वह दशकों तक युद्ध करने के बाद अमेरिकी प्रवेश के पहले रूसी फौज के खिलाफ भी लड़ती रही है, किसी न किसी रूप में। बीच में तालिबान से भी लड़ती रही है। तालिबान का निर्माण अमेरिकी सेना ने किया है। वैसे आईएसआईएस, मुस्लिम ब्रदरहुड, ये सारे के सारे अमेरिका द्वारा ही बनाए गए हैं और अमेरिका ही के गले पड़ गए। और जो परिस्थिति भी बन रही है इनके अचानक हटने से, वहां पर अंदेशा है कि तालिबान हत्याओं का दौर शुरू करेगा फिर से। वह लोग खासकर जो अमेरिका के साथ थे और वैसे लोग जो तालिबान का खिलाफ कर रहे थे, औरतों के ऊपर जुल्म फिर से ढहा जाएगा, फिर से वह नकाब में आ जाएंगी। जो 40% लड़कियां वहां स्कूल में थी उनको स्कूल से बाहर निकाल दिया जाएगा। मानवीय संकट फिर पैदा होगा। आपको याद होगा इराक में अमेरिका ने क्या किया था, किस तरह से घात किया था इराकी सरकार और वहाँ के सद्दाम हुसैन के खिलाफ। प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से वैसे ही काम इन्होंने अफ़गानिस्तान में भी किया। अमेरिका के ऊपर भरोसा करना कितनी भयानक स्थिति में आपको ला सकता है, इसका अंदाज़ा लैटिन अमेरिका, यहाँ का वर्णन कर रहा हूँ, अफ्रीकी देशवासियों से पूछे, वहाँ के जनता से पूछे। अमेरिकी सेना के मदद में अट्ठारह हज़ार अनुवादक, स्टाफ, उनके परिवार, अमेरिका ने जाते जाते कहा कि अमेरिका में आप आए, आपको अमेरिकी नागरिकता प्रदान की जाएगी। इस पर मैं और टिप्पणी नहीं करूँगा। अचानक से अफगानिस्तानी स्थिति जो है, इस अमेरिकी सेना के हटने के बाद से कुछ अजीबोगरीब हो गई है। वहाँ के जो सरकारी सैनिक हैं, उनमें हताशा है कि अब तो मरेंगे। काफ़ी संख्या में वो आत्मसमर्पण कर रहे हैं तालिबान को। दस हज़ार तजिकिस्तान भाग गए हैं। हालाँकि अफगानी कमांडर में अभी भी कुछ जोश दिखा रहे, कह रहे भाई वापस आ जाओ, बुलाने की कोशिश कर रहे हैं। जो रिजर्विस्ट है उन्हें फिर से वापस ला रहे हैं कि नहीं, हम फिर से जो हमारा क्षेत्र गया है उसे हम वापस लेंगे, घबराने की बात नहीं है। वह कह रहे हैं कि जो दो दशकों में जो भी काम किए गए हैं, अमेरिकी सेना ने की है, उसको खत्म नहीं होने देंगे। अमेरिकी सेना ने क्या किया नहीं पता। लेकिन एक चीज और भी है कि अमेरिका का इस तरह से पलायन, चीन का प्रवेश, दोनों एक दूसरे से मिला हुआ है। चीनी सेना नहीं आएगी, इसकी आप चिंता ना करें। ना ही वो अफगानिस्तानी सेना या तालिबानी लड़ाकों से लड़ने वाली है। वहां आएगा वैसे ही जैसे गाजा पट्टी में युद्ध विराम होने के बाद से चीनी मदद, कई अफ्रीकी देशों में चीनी मदद, पीछे पीछे चीनी निवेश पूंजी जो बगल में हमारे बर्मा या म्यांमार में है, श्रीलंका में है, वह प्रवेश करेगा, जरूर करेगा। उसको उम्मीद है कि अमेरिकी सेना हटने के बाद से BRI यानी belt and road initiative Kabul तक पहुंचेगा। काफी ताकत लगा रखा है इस पे चीन ने और अरबों खरबों का निवेश भी किया उसने। इस बीच तालिबान ने घोषणा की है कि वह काबुल पर कब्जा करने की नीति नहीं रखती है। हाँ, कोई यदि विदेशी सेना आती है, कोई इंपीरियलिस्ट पावर की सेनाएं आती है, तो जरूर वह काबुल में प्रवेश करेगी। इस इन पे कितना भरोसा किया जाए, मैं आपकी समझ के ऊपर छोड़ता हूं। इस बीच में भारतीय विदेश नीति का क्या होगा? पहले मनमोहन सिंह रहे हों, वाजपेयी, फिर मनमोहन सिंह, फिर अब मोदी सरकार। अमेरिकी पिछलग्गू बनने का नतीजा यह है कि कम से कम यहां तो नजर आ रहा है कि ना हम घर के हैं ना घाट के। और जो अफरा तफरी मची है उसके कारण कई सारे जो दूसरे देशों के कंसुलेट हैं, खासकर उत्तरी अफगानिस्तान में, उनका कार्रवाई बंद हो रहा है, बंद भी कर रहे हैं। जर्मनी ने बंद कर दिया है। यहां तक कि ईरान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और पाकिस्तान की भी कार्रवाइयां वहां तकरीबन नदारद हो गई हैं। वैसे ताजिकिस्तान में रूसी सेना भारी मात्रा में है, लेकिन इसकी चिंता ना करें, वह भी वहां प्रवेश नहीं करेंगे जब तक कि तालिबान वहां ना पहुंच जाए, जिसकी संभावना नहीं है। तो अंततः क्या होगा कहना मुश्किल है। इसकी हल्की सी चर्चा तो जरूर होनी चाहिए कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान के जो हेड हैं, head of government, head of state, commander in chief of Afghanistan army, जो 2014-2019 में भी भारी मतों से जीते हैं और यहां तक कि अमेरिकी प्रेस ने भी माना था कि मतदान में गड़बड़ी से जीते हैं। अब उनका क्या होगा, वह क्या करेंगे? घानी, अशरफ घानी, वह भागेंगे या जो मुजीब पहले वाले थे उसकी तरह रहेंगे और तालिबान उन्हें किसी पोल से लटका देंगे? जो भी हो साथियों, अफगानिस्तान 21वीं शताब्दी का एक और नायाब उदाहरण है जिसे अमेरिकी सेना ने, अमेरिकी इंपेरियलिज्म ने बर्बाद कर दिया नाटो के साथ, अपने अन्य सेनाओं के साथ। बहुत सारे उदाहरण हैं, भरे पड़े। इनका लक्ष्य केवल आपके यहां पहुंचकर आपके संपत्ति को हड़पना है। जरा सोचे, लैटिन अमेरिका में भी पूछे वहां के लोगों के साथ क्या हुआ था। सीरिया का तेल हो, बोलीविया में ये लोग घुसे हैं जहां सोना, silver, zinc, tin, gas and oil और लिथियम की भारी मात्रा में खजाना है। लिथियम वैसा तत्व है जिसे व्हाइट गोल्ड भी कहते हैं। और इवो मोराल्स वहां के प्रेसिडेंट को भागना पड़ा मेक्सिको में जब वहां के सेना ने सीआईए के मदद से तख्ता पलट की।
और इस तत्व यानी गोल्ड, वाइट गोल्ड जिसे कहा जाता है कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिक कार का जो बैटरी बनेगा उसका आधार है। एक दुनिया में एक नई क्रांति का आधार है। क्रांति वह समाजवादी क्रांति की बात नहीं कर रहा हूं, टेक्नोलॉजी की बात कर रहा हूं। और तेल की कमी को वह पूरा करने में सक्षम होगा। स्ट्रेटेजिक रिसोर्स है, पढ़ना आप जानना, क्लाइमेट के लिए भी बहुत बढ़िया है। वैसे बात अलग है कि बोलिवियन जनता ने अपनी ताकत और एकता के कारण फिर से अमेरिकी और उनके कुछ लघुओं को बाहर भगाया। पूरे अरब कंट्रीज में देख लें, जिसमें ईरान भी शामिल है, अभी जो अमेरिका कोशिश कर रहा है और इसराइल के मदद से अपना आधिपत्य बनाए रखना चाहता है। अफ्रीका जिसमें डीआर कॉन्गो कहते हैं कि दुनिया भर का एक चौथाई नेचुरल रिसोर्स वहीं पर जमीन के अंदर है। और यह काफी बड़ा देश, एक बड़ी आबादी वाला देश, बिल्कुल असहाय, लाचार, जहां के औरतों के साथ प्लान करके विद्रोहियों द्वारा बलात्कार किया करवाया जाता हजारों में, ताकि वहां विद्रोही जो वास्तव में जो चाहते हैं कि उनका देश एक स्वतंत्र बने और अमेरिकी साम्राज्यवाद से मुक्ति पाए, उन, उनका फिर से सर ऊंचा ना हो। साथियों, चलो बहुत लंबी बातें मैं कर सकता हूं। निष्कर्ष यही है कि आप अमेरिका पर कितना विश्वास करते हैं, अमेरिका या उनके जो साथी हैं, नाटो, यूरोपियन यूनियन है, जिसमें ब्रिटेन भी एक प्रमुख देश है, और जो आपके यहाँ के धर्म, इस्लाम धर्म का जो आज जो मुखौटा जो बना है वह अमेरिका के द्वारा किया गया है। और भारत में भी जो उफान आ रहा है आरएसएस के द्वारा, हिंदू राष्ट्र बन रहा है, उसमें अमेरिका और इसराइल का हाथ है। हमारे यहाँ के भी लोग हैं, हमारे यहाँ के बड़े पूंजीपति भी हैं। यानी इस पूंजी की सत्ता जिसका प्रमुख चेहरा अमेरिका है और कई देशों के छोटे मोटे टुटपूंजिए जो वहां के राजा बने हैं और अपने देश को बर्बादी के कगार पर लाकर रखा हुआ है, हम कब तक इसके खिलाफ लड़ने की बात छोड़ दीजिए, कब तक हम उसका साथ देंगे, कब तक मूर्ख बने रहेंगे, कब तक ना समझेंगे। सोचिएगा साथियों। धन्यवाद।